Welcome to complete Node JS authentication system development series और ये हमारी सीरीज का थर्टींथ पार्ट है और इसके अंदर हम बनाने वाले हैं Change Password की एपीआई। तो देखिए ये जो Change Password की एपीआई है वो सबसे पहले तो क्यों रिक्वायर्ड है। फॉर एग्जांपल कि आपने जब अपना अकाउंट बनाया था किसी प्लेटफॉर्म के अंदर तो आपने वहाँ पे लेट्स से जो पासवर्ड रखा था वो था A B C at the rate one two three और अभी आपको क्या करना है कि आपको लग रहा है कि आपका जो पासवर्ड है उसे आपको चेंज करना है, तो फिर आप यहाँ पे ये जो Change Password की एपीआई है उसका यूज करेंगे, जिसके अंदर आपको सबसे पहले तो अपना ओल्ड पासवर्ड डालना होगा बिकॉज इसका हम यूज करेंगे वेरिफिकेशन के लिए। और इसका एक और हम यूज करेंगे कि आप ये जो न्यू पासवर्ड डाल रहे हो तो वो आपका ओल्ड पासवर्ड से मैच नहीं करना चाहिए, तो इसके लिए भी हम यहाँ पे यूज करेंगे इसका। और साथ में यहाँ पे इसके अंदर दो इनपुट और लेंगे, जिसमें हम यहाँ पे एक तो होगा न्यू पासवर्ड कि आप यहाँ पे अपना नया पासवर्ड डालिए और यहाँ पे ये जो नया पासवर्ड है उसको कंफर्म भी कीजिए वही सेम पासवर्ड डाल के। तो ये जो एपीआई होगी वो एक ऑथेंटिकेटेड एपीआई होगी बिकॉज ये जो Change Password की जो हमारी पूरा सिनारियो है वो हम तभी करते हैं जब यहाँ पे यूजर लॉग्ड इन होता है। तो अभी चलते हैं वीएस कोड के अंदर और यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें चलना है एसआरसी फोल्डर में और फिर यहाँ पे चलेंगे राउटर के अंदर API router dot T S के अंदर और यहाँ पे एक राउट ऐड करेंगे जिसमें हम लिखेंगे राउटर डॉट राउट और यहाँ पे इसका जो नाम होगा वो होगा चेंज डैश पासवर्ड। नाउ ये हमारी एक पुट रिक्वेस्ट है तो यहाँ पे लिखेंगे पुट और यहाँ पे लिखेंगे API controller dot change password और ये जो एपीआई है वो हमारी एक ऑथेंटिकेटेड एपीआई होने वाली है, तो उसके लिए हम यहाँ पे ऑथेंटिकेशन मिडलवेयर भी यहाँ पे आगे लगाएंगे जिससे ये हमारी एपीआई ऑथेंटिकेटेड एपीआई बन जाएगी। नाउ ये जो Change Password है उसको हमें बनाना होगा, तो यहाँ पे जो सेल्फ कंट्रोलर है उसको मैं यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ पे लास्ट में आके मुझे यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। नाउ यहाँ पे हम लिखेंगे Change Password और अभी सिंपली मैं इसे सेव कर दूंगा और अभी वापस से हम यहाँ पे npm run dev करेंगे जिससे हमारा ये जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली रन हो जाएगा। नाउ यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे Change Password पे हिट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमें एरर मिल रही है वो तो है हमारी 401 बिकॉज हमने यहाँ पे ऑथेंटिकेशन मिडलवेयर को अप्लाई किया है। तो फिर हमें यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे पहले तो लॉग इन करना होगा। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ लॉग इन के अंदर और अभी सिंपली यहाँ पे सेंड पे प्रेस करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए हमें एरर मिल रही है इनवैलिड ईमेल और पासवर्ड और इसका क्या रीजन है मालूम है आपको, बिकॉज लास्ट वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे पासवर्ड को चेंज किया था और यहाँ पे अभी हम जो पासवर्ड यूज कर रहे हैं वो है हमारा पुराना पासवर्ड। तो शायद उस वीडियो के अंदर हमने ये चीज टेस्ट नहीं की थी, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं Reset Password के अंदर और आप देखिए यहाँ पे हमारा जो नया पासवर्ड था वो था हमारा coder at the rate one two three four. तो इसे मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे अभी इस पासवर्ड को पेस्ट करेंगे और यहाँ पे अभी सेंड करके ट्राई करेंगे। तो आप देखिए हमारा जो यूजर है वो यहाँ पे लॉगिन हो चुका है और हमें यहाँ पे एक्सेस टोकन और Refresh Token मिल चुका है। नाउ अभी अगर हम Change Password को हिट करेंगे तो आप देखिए हमें यहाँ पे मिल रहा है 200 ओके यानी कि हमारा ये जो कंट्रोलर है वो सही से काम कर रहा है। नाउ अभी चलते हैं Change Password के अंदर और यहाँ पे अगेन एक टू डू लिस्ट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे अभी हमें जो टास्क परफॉर्म करना है उसमें सबसे पहला है तो हमारा बॉडी पार्सिंग एंड वैलिडेशन। उसके बाद हमें यहाँ पे यूजर को गेट करना है, तो यहाँ पे लिखता हूँ फाइंड यूजर बाय आईडी। फिर यहाँ पे हमें जो नेक्स्ट काम करना है उसके अंदर लिखेंगे check if old password is matching with stored password. फिर यहाँ पे जो हमारा नया पासवर्ड है उसको हैश करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे पासवर्ड हैश फॉर न्यू पासवर्ड। और लास्ट में यहाँ पे हम यूजर को अपडेट करेंगे और यहाँ पे एक और ईमेल सेंड करेंगे कि हमारा जो यूजर का पासवर्ड है वो यहाँ पे हमने चेंज कर लिया है। तो यहाँ पे अभी सबसे पहला जो काम है वो है हमारा बॉडी पार्सिंग एंड वैलिडेशन का। तो ये चीज़ हम यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे चलेंगे हम इंटरफेस के अंदर और यहाँ पे हमें एक इंटरफेस बनाना होगा और ये जो इंटरफेस होने वाला है वो होगा हमारा ऑथेंटिकेटेड रिक्वेस्ट के लिए। तो यहाँ पे जो Self Identification रिक्वेस्ट वाला जो इंटरफेस है इसे मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे सिंपल इसे पेस्ट कर देंगे। नाउ ये जो हमारी रिक्वेस्ट है उसका जो हमारा नाम है वो है हमारा आई Change Password रिक्वेस्ट और इसके अंदर हमें मिलेगा ऑथेंटिकेटेड यूजर जो कि होगा आई यूजर टाइप का। फिर इसके अंदर हमारी बॉडी रिसीव होने वाली है जिसके अंदर हमें यहाँ पे तीन प्रॉपर्टीज मिलेगी, जिसमें से पहली है ओल्ड पासवर्ड जो कि होगा स्ट्रिंग, देन होगा हमारा न्यू पासवर्ड जो कि अगेन होने वाला है स्ट्रिंग, और यहाँ पे एक और फील्ड होगी जो कि होगा कंफर्म न्यू पासवर्ड और ये भी होने वाली है स्ट्रिंग। अभी ये जो बॉडी है इसको मैं यहाँ से कट करूंगा और हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है, यहाँ पे जो टाइप्स है उसके अंदर हमारे पास एक फाइल है यूजर टाइप डॉट टी एस, तो इसके अंदर हम यहाँ पे जो बॉडी की टाइप्स है वो रखने वाला है। तो यहाँ पे लिखेंगे एक्सपोर्ट इंटरफेस और यहाँ पे लिखेंगे आई Change Password रिक्वेस्ट बॉडी और इसके अंदर ये चीज यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। और फिर ये जो इंटरफेस है उसको हम यहाँ पे बॉडी के अंदर पास करेंगे। तो यहाँ पे लिखता हूँ आई Change Password रिक्वेस्ट बॉडी और इससे सिंपली इंपोर्ट कर देंगे। नाउ ये जो इंटरफेस है उसका हमें यहाँ पे यूज करना है, तो यहाँ पे चलते हैं नीचे और यहाँ पे आप लिखेंगे कॉन्स्ट और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हमें निकालनी होगी बॉडी और ये हमें मिलेगी रिक्वेस्ट से और इसको हमें टाइप असाइन करना है आई Change Password रिक्वेस्ट। और इसके अंदर हमें एक और चीज चाहिए जो कि हमारा ऑथेंटिकेटेड यूजर, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ऑथेंटिकेटेड यूजर। और ये हमें क्यों चाहिए, बिकॉज यहाँ पे हमें जो यूजर है उसको फाइंड करना है बाय आईडी। अभी आप यहाँ पे सोच सकते हो कि हमारे पास तो ऑलरेडी यूजर है तो क्यों ना हम इसका ही यूज कर ले, बिकॉज जब हमारा मिडलवेयर यहाँ पे कॉल होता है, आप यहाँ पे देखिए ऑथेंटिकेशन वाला, तो उसके अंदर हम यहाँ पे ऑलरेडी ऑथेंटिकेटेड यूजर को स्टोर कर रहे हैं। लेकिन इसको हम वापस से क्यों फेच करें उसका सिंपल रीजन है बिकॉज यहाँ पे जो ऑथेंटिकेटेड यूजर है जब हम इसे मॉडल के अंदर स्टोर करते हैं तो ये जो पासवर्ड फील्ड है वो हमने यहाँ पे सिलेक्ट फॉल्स की हुई है। इसके लिए मैं यहाँ पे एक्सप्लिसिटली ये पासवर्ड फील्ड यहाँ पे गेट करना चाहता हूँ, इसलिए ये जो यूजर है उसको वापस से हम एक बार फैच करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ const user equal to await database service dot find user बाय आईडी और इसके अंदर हमें आईडी पास करना है तो वो मिलेगा हमारा ऑथेंटिकेटेड यूजर और उसके अंदर से होगा हमारा अंडरस्कोर आईडी। और यहाँ पे हमें इस फंक्शन को एसिंक बनाना होगा तो यहाँ पे हम लिखते हैं एसिंक और यहाँ पे अभी हमें एरर दे रहा है that unsafe argument of type any, तो यहाँ पे हम इसको कर देंगे एज स्ट्रिंग। और इसके बाद भी हमें यहाँ पे एक एरर मिल रही है जो कि है property underscore ID does not exist on type I user. तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, ये जो आई Change Password रिक्वेस्ट है उसके अंदर हमने जो आई यूजर असाइन किया है उसकी जगह पे हमें क्या करना होगा, यहाँ पे चलते हैं आई यूजर के अंदर और ये जो इंटरफेस है उसके एग्जैक्ट नीचे हमें यहाँ पे एक और इंटरफेस बनाना है जो कि है interface I user with ID और इसके अंदर आप यहाँ पे लिखेंगे अंडरस्कोर आईडी जो कि होगी हमारी स्ट्रिंग टाइप की और यहाँ पे आप लिखेंगे एक्सटेंड्स आई यूजर। तो हम यहाँ पे इंटरफेस को एक्सटेंड कर रहे हैं, यहाँ पे बेसिकली इनहेरिटेंस का यूज कर रहे हैं और ये जो आई यूजर विथ आईडी है इसको हम यहाँ पे आई Change Password रिक्वेस्ट में असाइन करेंगे। और ये शायद हमने एक्सपोर्ट नहीं किया तो यहाँ पे हमें इसे एक्सपोर्ट भी करना होगा। तो यहाँ पे वापस से चलते हैं इस यूजर टाइप्स के अंदर और ये जो इंटरफेस है उसको हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे। नाउ अभी ये इंपोर्ट हो जाएगा तो यहाँ पे हम इसे इंपोर्ट करते हैं। और ये हमने क्यों किया, बिकॉज हमारा जो मोंगोडीबी है वो हमें एक्चुअली में अंडरस्कोर आईडी रिटर्न तो करता है लेकिन इसको ये पता नहीं है बिकॉज हमारा इंटरफेस कुछ उसी तरह से हमने बनाया हुआ है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक और इंटरफेस बना दिया आई यूजर विथ आईडी और इसका अभी हम यहाँ पे यूज करके देख सकते हैं। और अभी ये जो स्ट्रिंग है उसकी हमें नीड नहीं है तो यहाँ से हम इसे हटा देंगे। अभी यहाँ पे हमें एक चेक लगाना होगा इफ नॉट यूजर, यानी कि अगर यूजर नहीं है तो फिर हम यहाँ पे 404 की यहाँ पे एरर दे देंगे। तो यहाँ पे इसे मैं कॉपी करता हूँ और इसे सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और इससे पहले हमने यहाँ पे एक काम मिस कर दिया है यहाँ पे बॉडी वैलिडेशन का, तो उसे भी कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं हम इस हमारी वैलिडेशन सर्विस के अंदर और यहाँ पे एक और हमें जो है स्कीमा बनाना होगा। तो यहाँ पे मैं इसे कॉपी करता हूँ और इसे सिंपली यहाँ पे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे validate change password body. Now इसके अंदर हमारी एक और फील्ड है जो कि है ओल्ड पासवर्ड, तो यहाँ पे आप लिखेंगे ओल्ड पासवर्ड और इसके अंदर ये जो ऑब्जेक्ट चेनिंग है इसे सिंपली पेस्ट कर देंगे। और अभी यहाँ पे एक और चीज मिसिंग है जो कि है कंफर्म न्यू पासवर्ड, तो यहाँ पे आप लिखेंगे कंफर्म न्यू पासवर्ड और ये होने वाला है इस पर्टिकुलर न्यू पासवर्ड का रेफरेंस। तो उसको कैसे करना है, तो उसके लिए आप यहाँ पे लिखेंगे जॉय डॉट स्ट्रिंग और इसका जो मिनिमम है वो होगा 8 और इसका जो मैक्सिमम है वो होने वाला है 24 और साथ में आप इसे ट्रिम भी करेंगे तो यहाँ पे आप लिखेंगे ट्रिम और लास्ट में आप लिखेंगे यहाँ पे डॉट वैलिड और इसके अंदर हमें एक मेथड मिलती है जो कि है हमारी जॉय डॉट रेफरेंस, यानी कि ये जो हमारा कंफर्म न्यू पासवर्ड है उसको हम रेफर करने वाले हैं न्यू पासवर्ड से। बेसिकली इसको हम यहाँ पे मैच करवाएंगे। तो यहाँ पे इसके अंदर आपको फील्ड का नाम लिखना है तो वो है हमारा न्यू पासवर्ड, तो यहाँ पे आप लिखेंगे न्यू पासवर्ड और ये जो हमारी प्रॉपर्टी है वो हमारी रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिक्वायर्ड। नाउ इसके अंदर हमें एरर मिल रही है और इसके पीछे का क्या रीजन है, बिकॉज यहाँ पे हमने लिखा हुआ है I reset password request body, लेकिन यहाँ पे हमें चाहिए I change password request body. और अभी हमारी ये एरर यहाँ से हट जाएगी और अभी चलते हैं एपीआई कंट्रोलर के अंदर और हमारा ये जो Reset Password था उसके अंदर हमने जो वैलिडेशन किया था उसमें से ये जो पूरा कोड है उसे मैं यहाँ पे सिंपली कॉपी करूंगा और उसे मैं सिंपली यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ पे जो Change Password के अंदर जो हमें वैलिडेशन करना है उसमें यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। नाउ यहाँ पे आप लिखेंगे I change password request body और यहाँ पे भी आपको पास करना होगा हमारा वैलिडेशन फंक्शन जो कि है वैलिडेट Change Password बॉडी। और अभी हमें इसके अंदर मिल जाएगा वैल्यू डॉट करेंगे तो यहाँ पे हमारी तीनों प्रॉपर्टी आ जाएगी। नाउ इतना काम हो जाने के बाद हमारा जो नेक्स्ट काम है उसके अंदर हमें चेक करना है कि क्या ये जो ओल्ड पासवर्ड है वो हमारे स्टोर्ड पासवर्ड से मैच कर रहा है क्या। पर उससे पहले हमारा ये जो फाइंड यूजर बाय आईडी है उसके अंदर हमें एक चीज ऐड करनी है और वो है हमारा यहाँ पे सिलेक्ट प्रॉपर्टी का एक्सटेंशन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सिलेक्ट स्ट्रिंग और इसको अभी हम बनाएंगे एम्प्टी स्ट्रिंग और यहाँ पे आप लास्ट में लिखेंगे डॉट सिलेक्ट और यहाँ पे जो सिलेक्ट है उसको पास कर देंगे। और ये हमने इसलिए किया बिकॉज हमें यहाँ पे जो हमारी पासवर्ड प्रॉपर्टी है उसको गेट करना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे प्लस पासवर्ड, जिससे हमारा ये जो पासवर्ड है वो भी हमें यहाँ पे डिराइव हो जाएगा। अभी ये जो वैल्यू है उसके अंदर से हमें ये जो ओल्ड पासवर्ड है उसको गेट करना है और ये हमें मिलेगा इस वैल्यू से। और इसके बाद हम यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारा ये जो ओल्ड पासवर्ड है क्या वो स्टोर्ड पासवर्ड से मैच कर रहा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉन्स्ट इज पासवर्ड मैचिंग और यहाँ पे आप लिखेंगे await picker dot compare password और इसके अंदर आपको पास करना है ओल्ड पासवर्ड और यहाँ पे आप पास करेंगे स्टोर्ड पासवर्ड, तो वो हमें मिलेगा यूजर डॉट पासवर्ड से। और इसके बाद यहाँ पे आप लिखेंगे if not is password matching, यानी कि अगर पासवर्ड मैच नहीं कर रहा है तो फिर हम यहाँ पे एरर देंगे और वो एरर क्या होने वाली है वो हम यहाँ पे सेव करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देखिए हम चलते हैं रिस्पॉन्स मैसेज में और यहाँ पे आप लिखेंगे इनवैलिड ओल्ड पासवर्ड और यहाँ पे आप लिखेंगे इनवैलिड ओल्ड पासवर्ड। नाउ इसका हमें यूज करना है तो ये जो नॉट फाउंड है इसे हम यहाँ से हटा देंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे इनवैलिड ओल्ड पासवर्ड और यहाँ पे इसका जो स्टेटस कोड होगा वो होगा 400। अभी इतना हो जाने के बाद यहाँ पे हम चेक करेंगे इफ न्यू पासवर्ड, यानी कि जो नया पासवर्ड एंटर किया गया है वो क्या सेम तो नहीं है ओल्ड पासवर्ड से। तो उसके लिए हमें यहाँ पे न्यू पासवर्ड को भी इंपोर्ट करना होगा और ये जो कंडीशन है उसके अंदर हम यहाँ पे एक चेक लगाएंगे और यहाँ पे एक मैसेज सेंड करवाएंगे कि अगर ये न्यू पासवर्ड ओल्ड पासवर्ड से मैच करता है तो फिर हम यहाँ पे एक और अलग टाइप का मैसेज सेंड करेंगे password matching with old password. तो यहाँ पे हम लिखेंगे password matching with old password और ये जो रिस्पॉन्स मैसेज है उसको हम यहाँ पे सेंड करवाएंगे, जिससे हमारा ये जो न्यू पासवर्ड है वो कभी भी ओल्ड पासवर्ड से मैच नहीं करेगा और हमें नया ही पासवर्ड यहाँ पे सेट करना होगा। नाउ यहाँ पे जो पासवर्ड हैश है उसको हमें जनरेट करना होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉन्स्ट हैश्ड पासवर्ड और इसके अंदर हम यहाँ पे लिखेंगे await picker dot hash password और इसके अंदर हमें पास करना है न्यू पासवर्ड। नाउ हमें यहाँ पे यूजर को अपडेट करना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे User dot password equal to hashed password, जिससे हमारा पासवर्ड यहाँ पे चेंज हो जाएगा और लास्ट में आप लिखेंगे await user dot save. Now अभी हमारा जो नेक्स्ट काम है उसके अंदर हमें ईमेल को सेंड करवाना है, तो उसके लिए वापस से मैं यहाँ पे ईमेल सेंड का जो ब्लॉक है उसको कॉपी करूंगा हमारे Reset Password से और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। नाउ इसका जो सब्जेक्ट होने वाला है वो है हमारा पासवर्ड चेंज और इसके अंदर हमारा ईमेल एड्रेस आ जाएगा और आप यहाँ पे लिखेंगे your account password has been change successfully. Now हमारा ईमेल का काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और अभी हमारा ये जो कंट्रोलर है उसे हमें टेस्ट करना है। तो अभी चलते हैं हमारे पोस्टमैन के अंदर और यहाँ पे सेंड पे क्लिक करके देखते हैं। तो आप देखिए old password is not allowed to be empty और अभी यहाँ पे मैं रैंडमली कुछ भी डालूंगा और यहाँ पे जो हमारा नया पासवर्ड है उसके अंदर हम लिखेंगे coder at the rate four five six eight और यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए old password length must be at least eight character long. तो यहाँ पे हम ऐसे ही कुछ रैंडम पासवर्ड लिख देते हैं और ये मैं जानबूझ के गलत डाल रहा हूँ और यहाँ पे मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखिए मुझे वैलिडेशन एरर मिल रही है और इसके अंदर भी अगर मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे अगर गलत पासवर्ड डालूंगा तो आप देखिए यहाँ पे मुझे सेम एरर मिल रही है, confirm password must be reference of new password. तो यहाँ पे मुझे सही से इसे डालना होगा और अभी अगर हम इसे सेंड करेंगे तो आप देखिए इनवैलिड ओल्ड पासवर्ड because ये गलत पासवर्ड है। हमारा जो सही पासवर्ड है वो है coder at the rate one two three four. और अभी अगर मैं इसे सेंड करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे आ गया है the operation has been successful और हमें यहाँ पे एक ईमेल भी आया होगा तो यहाँ पे हम चेक करते हैं। आप देखिए पासवर्ड चेंज नाम का हमारा ईमेल यहाँ पे आ चुका है, hey coder BB your account password has been change successfully. और इसके अंदर हमारी ये जो हैश है उसको भी आप ध्यान से देखिए, लास्ट में हमारा ईसी और इसको मैं जैसे ही सेंड पे क्लिक करूंगा तो हमारी पासवर्ड हैश यहाँ पे चेंज हो चुकी है। तो हमारा ये जो लॉजिक है वो सही से काम कर रहा है। और अभी अगर हम यहाँ पे वापस से सेंड करेंगे तो यहाँ पे हमें एरर देगा because अब की बार हमारा ये जो पासवर्ड है वो हमारा हो गया coder at the rate four five six eight, तो हमें एरर मिलेगी इनवैलिड ओल्ड पासवर्ड। देखिए ये सही से काम कर रहा है और अभी अगर हम पुराने पासवर्ड से लॉगिन करने का भी ट्राई करेंगे तो भी नहीं होगा because ये इनवैलिड है और आपको यहाँ पे लिखना होगा फोर फाइव सिक्स एट, तभी ये वापस से लॉगिन होगा। आप देखिए ये लॉगिन हो चुका है। तो हमारा ये जो Change Password का एपीआई था वो हमने यहाँ पे सक्सेसफुली बना लिया है और ये हमारी ऑथेंटिकेशन सीरीज की लास्ट एपीआई थी जो कि हमने यहाँ पे बनाई। और अभी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर ये जो पूरा जो सिस्टम हमने बनाया उसके अंदर अगर कुछ इंप्रूवमेंट है तो उसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे और फिर हमारी ये जो सीरीज है उसे हम यहाँ पे एंड कर देंगे। तो अभी मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then happy coding.